तो आप लोग देखो, मैं आज अपने गार्डन में आई हूँ और देखो मेरा गार्डन कैसे लग रहा है देखो, क्योंकि आजकल तो अभी सही लग रहा है गार्डन मेरा, क्योंकि कुछ मैंने, मैं तो गाँव में गई थी तो मेरे पौधे भी अजीब टाइप के हो रहते हैं। अब बहुत खुश हैं मेरे पौधे और मैं भी बहुत खुश हूँ। और यहाँ पर देखो सुबह शाम हम गार्डन में आते हैं और इनको देखकर हम बहुत खुश होते हैं देखो, और इनसे हम कुछ कुछ बातें करते रहते हैं, जैसे ऐसे लगता है कि हाँ कोई है अपना इधर इनसे। और क्योंकि पौधे लगाना बहुत ज़रूरी है और पौधों के साथ उठने बैठने से, बोलने से बहुत अच्छा महसूस होने लगता है। और सुबह शाम इनसे मिलते रहते हैं तो हम लोग, हमारा भी समय बहुत अच्छा जाता है। और जब इन ये हरे भरे रहते हैं तो हम भी बहुत खुश होते हैं। और जब इनमें फूलें होते हैं तो ऐसा लगता है कि हाँ देखो देखो क्या हो रहा है इसे, ऐसे करके इसमें। और और ये पौधे मेरे पहले ही सरकारी क्वार्टर के हैं, जब मैं सरकारी क्वार्टर में रहती थी तब के हैं आधे गमले वगैरह मेरे। और जब मैं अपने मकान में आ गई हूँ तो अब ऐसे रख रखे हैं मैंने, देखो। अब इनमें थोड़ा थोड़ा टाइम टाइम में थोड़ा थोड़ा मैं सफाई करती रहती हूँ और उनको देखती रहती हूँ। बहुत अच्छा महसूस होता है। ये देखो, अब मेरा मन कर रहा है आप लोग को एक कहानी सुनाने का मन कर रहा है। देखो, सुनो। लोग हर बार एक ही समस्या की शिकायत करते हुए बुद्धिमान व्यक्ति के पास आते रहते हैं। एक दिन उसने उन्हें एक चुटकुला सुनाया और सभी लोग हंस पड़े। कुछ मिनटों के बाद उन, उसने उन्हें ही वही चुटकुला दोबारा सुनाया और जब उनमें से कुछ ही लोग मुस्कुराए और उससे तीसरी बार वही चुटकुला सुनाया तो कोई भी लोग नहीं हंसा। बुद्धिमान व्यक्ति मुस्कुराया और बोला, आप एक ही मजाक पर बार बार नहीं हंस सकते तो आप हमेशा एक ही समस्या के बारे में क्यों रो रहे हो? चिंता करने से, इसलिए चिंता करने से आपकी समस्या हल नहीं होगी, यह सिर्फ आपका समय और ऊर्जा बर्बाद करेगी। इसलिए हम सब लोग को ज़्यादा चिंता नहीं करना चाहिए। ओके, थैंक यू. और देखो आप लोगों को कैसा लगा ये कहानी? अभी देखो ये मेरा ये पौधा मैंने आप लोगों को पहले भी दिखाया है। ये देखो लेमन ग्रास हो रहा है आजकल। लेमन ग्रास का उसका मतलब पानी में उबाल के पीने से बहुत सारे मतलब बॉडी में पेन वगैरह वो सब दर्द ठीक हो जाते हैं। और ये सदाबहार के पौधे वो फूल तो होते रहते हैं मेरे वहाँ पर। और और एक बाल्टी भी रखा है साइड में, देखो मैंने। और इसलिए रखा है कि कभी जैसे पानी नहीं होता तो पानी फटाफट डालने के लिए सही रहता है, इसलिए पानी हमेशा पौधे के पास होने से भी बहुत अच्छा रहता है कि जल्दी जल्दी पानी दो और सही रहता है। और यहाँ पर ये देखो, ये अनार, ये क्या कहते हैं, अनार का मेरा जो ये पौधा पेड़ है, पौधा है ना, ये हमेशा अनार होते रहता है और हम अनार खाते रहते हैं। देखो अभी फिर दोबारा से फूल हो गए, देखो। इसलिए सब लोग होना भी बहुत अच्छा है, क्योंकि अनार ना फटाफट फूल होता है और फटाफट फल देता है वो। और फिर देखो सब मस्त हो रहे हैं मेरे पौधे, देखो फूल हो रहे हैं, फल हो रहे हैं, खुश हैं। Okay, thank you.